नमस्कार दोस्तो मनी हाइश्ट के सीजन 5 का पहला वोलिम जब आने वाला था दोस्तो तो सभी लोग की सासे थमी हुई थी कि एलेसिया जोकी प्रोफेसर के सामने बंधूखताने खड़ी हुई थी और वहाँ पे सीजन 4 की समापते हुई थी तो वोलिम 1 में हमें क्या देखन जाता है कि जिस तरीके से baby born में उसके help करते है प्रोफेसर उसकी कायल हो जाती है एक तरीके से कहते है मुरीद हो जाती है लेकिन दोस्तों आपको बता दूँ वो help लेना नहीं चाहते थी लेकिन ऐसी सिचुएशन आन पड़ी थी कि उसे प्रोफेसर और मारसेलिया की हिल्प लेनी पड़ी थी बेबी बॉर्ण में तो अब बड़ा सवाल उठता है दोस्तों कि क्या ऐलीसिया पारकर की गैंग का साथ देगी प्रोफेसर का साथ देगी या अपने पुलिस कर्मियों का साथ देगी जो की वो है मुचे औहदे पे है तो अगर सबसे पहले एलीसिया की situation समझे दोस्तो तो आपको बता दूं कि करनल तमायो ने उसको यहाँ पे नौकरी से निकाल दिया है और उसको कई मुक्यदमे हैं वो भी चल रहे हैं तो यहाँ पे उसको अब बेगुनाह भी अपना साबित करना है बेगुनाही का सबूत भ लेकिन आपको याद होगा दोस्तो एक सीन आता है जब वो बात्रूम में जाके कुछ सोचती है तो आपको बता दूं कि वो क्या सोक सकती है यूंकि उसके दिमाग में यह चल सकता है कि मनी हाइस का जो पूरा प्लैन है वो आगे अब सक्सिस नहीं हो सकता है तो सायद वो प लेगुनाही का सबूत रिकॉर्ड करके पुलिस के पास जाके अपनी नौकरी दुबारा ले सकती है क्योंकि उसको अंदाजा हो चुका है दोस्तो कि ये चोरी सक्सेस्पुल नहीं होने वाली है लेकिन ये मैं बता रहा हूँ दोस्तो कि ऐसा हो सकता है ऐसा में बिल्कुल क पन फर्म के साथ नहीं कह सकता हूँ क्योंकि ये तो वॉलिम टू में ही पता चलेगा लेकिन फैन थियोरी लगातार बन रही है उसी पे मैं आपको बता रहा हूँ कि सायद एलिसिया दुबारा अब प्रोफेसर को धोखा दे सकती है लेकिन अपनी जान बचाने के लिए क्य प्रोफेसर अगर कैद में आ जाते हैं दोस्तों अगर पुलिस को थोड़ी सी भी हिंट मिल जाती है तो वो दोस्तों वहाँ पे खूपया जगह के पास जा सकते हैं पुलीसौले और फिर अगर प्रोफेसर फसा तो वो तोता जिसे कह सकती हैं कि सारे लोग की जान बसजी है उसमें अगर तोता आ जाता है कबजे में पुलिस कोए तो दोस्तो हाइस्ट वहीं पे खतम हो सकती है